Hey guys, welcome back to another video आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं MPPSC के तरब से नया notification आया है उसके बारे में मैं आपको इस वीडियो में detail से बात करने वाले हूँ कि क्या इन्होंने notification में बताया गया है कौन-कौन इसमें apply कर सकता है क्योंकि vacances को बड़ा दिया गया है दोस्तों यहाँ पर आप बोल सकते हैं कि MPPSC ने यहाँ पर bumper भरती को यहाँ पर release किया गया है इसलिए आपको वीडियो एंट तक देखना है ताकि आपको हर एक समझ में आ जाएगा और यदि आप इस notification को डाउनलोड करना जाते है तो हमाल टेलिगाम चैनल को जरूर जोइंग कर लेजिए उसकी link आपको वीडियो के description box में मिल जाएगे तो चलिए वीडियो में आगे बढ़ते हैं देखी दोस्तों यह रहा इंका official notification यह notification 30 March को release किया गया है यहाँ पर सबसे अच्छी बात दोस्तों यह release किया है यदि आपने MPPSC Assistant Engineer 2021 का form फिल नहीं किया था तो आप बापिस से इस form को फिल कर सकते हैं अब काफी जादा student को यह doubt रहता है कि क्या हम बापिस से फिल करें तो दोस्तों आपको ऐसा नहीं करना है यदि आप पहले फिल कर चुके हैं तो आपको इस बाप फिल नहीं करना है यह उनी students के लिए है जिन्होंने पहले form को फिल नहीं किया है वो भूल गये थे मन नहीं था यदि उनका बापिस से मन है और यदि आप चाहते हैं तो आप इस पोश्ट के लिए इस form को फिल कर सकते हैं आपको form को फिल करना है यहाँ पर 6 अप्रेल से लेकर 15 अप्रेल के बीच में जो आपकी exam date रखी गई है दोस्तों वो 22 मई रखी गई है रविवार को आपको पेपर होने वाला है कहाँ पर होने वाला है कौन से चेंटर आपको मिलेगा मेरे डेटेल से बात करूँआ आपसे चोटी से रिक्वेस्ट है कि वीडियो को एंटर जरूर से देखिएगा और चेनल पेदी पहले वाविजिट करते हैं तो चेनल को सब्सक्राइब कर लिजिए ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेसर आपके पास सबसे पहले पहुच जाए दोस्तो यहाँ पर आप इस एक्जाम के लिए एड्मिट कार्ट 17 मैं से डाउनलोड कर सकते हैं ज्यादा जानकरी के लिए आप इनके ओफिसल वेबसाइट को विजिट कर सकते हैं इसके डारेक्ट लिंक आपको हमारे वीडियो के डिस्पूसम बॉक्स में मिल जाएगे याप हमारे टेलीकाम चैनल को भी जोईन कर सकते हैं यहाँ पर जो वेकेंसिस को रिलिज किया गया है इसमें vacancies increase कर दी गई है दोस्तो सबसे अच्छी बात यह है क्योंकि सबको doubt था कि vacancies का पेले काफी कम थी और यहाँ पर आप सभी को wait था कि यहाँ पर increase जरू करेगा MPPSC तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि सिविल में आप सभी के लिए 5 डिपार्टमेंट रखा गया है जिसमें लोग निर्माण विभाग, पैंचायती राज है, जल संसादन है, लोग स्वास्त है और नगरी विकास है 427 विकेंशिस को रिलिस्ट किया गया है, यहाँ पर विद्यो तेवाम यांतरी की में दो डिपार्टमेंट है, लोग निर्माण विभाग और जल संसादन जिसमें 34 विकेंशिस है और यहाँ पर जो यांत्री की वाले हैं उसमें लोग स्वास्त यांत्री की विभाग आपको मिलने वाला हैं पांच वेकंसिस हाँ पर रिलिस्ट की गई हैं नेक्स बात कर लेते हैं आपर जो वेकंसिस रिलिस्ट की गई हैं उसमें आप सभी को पहले परमानेट जोब मिलने वाली है 49,100 रुपे आपकी सेलरी होने वाली है जिसमें 54 का ग्रेट पे मिलने वाला है इसमें नहीं रहने वाले दोस्तों यहाँ पर मैं आपको पहले ही किलिया कर देता हूँ आपके पास फाइनल डिग्री आपके पास होना चाहिए तो ही आप यह इस पोच के लिए करते समय आपसे कोई गलती हो जाती है तो 17 अपरिल तक उसको करेक्ट कर सकते हैं और जो आपकी एक्जाम होने वाली है वो 22 मई को होने वाली है दूपर 12 बजे से 3 बजे तक होने वाली है जो सेंटर होगा आपका वो इंदोर भौपाल जबलपूर गॉलियर होने वाला है औ और आपको SMS और email के थूर 17 मई से आप अपने admin card को download कर सकते हैं तो I think आपको आज की पूरी वीडियो अच्छी लगी है यदि इस वीडियो से related आपको किसी भी प्रकार का doubt लगता है तो आप मुझे comment section में पूछ सकते हैं आपने doubt को clear कर सकते हैं साथ में आप हमारे telegram channel को join कर आपको मिल जाएगी और आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन भी आपको महाँ पर मिल जाएगी यदि आपने अभी तक हमारे इस वीडियो को अपने फ्रेंट के साथ शेयर नहीं किया है तो शेयर कर दीजिए ताकि उन तक इन नोटिफिकेशन पहुच जाए तो यदि आप चैनल पर पिलिवा विजिट करते हैं तो चैनल को सस्क्राइब कर लिजिए बेल आइकन को हिट कर लिजिए इससे आने वाली सभी वीडियो की नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले पहुच जाएगी अब हम मिलते हमारे नेक्स वीडियो में तब तक के लिए आप ह